क्योंकि बहू झूठ नहीं बोलती। सुधा और राकेश के तीन बेटे थे। शादी के बाद तीनों माँ बाप से दूर रहते और सिर्फ़ त्योहारों में आते। माँ जी पिताजी, अगली बार आप लोग हमारे घर आइएगा।
अरे नहीं बहू, सब यहीं आ जाते हैं तो घर खिला खिला लगता है।
हाँ बहू, तू हमेशा बुलाती है तो ज़रूर आएँगे तेरे पास भी। हाँ हाँ दीदी का घर बड़ा जो है, सब कुछ आपने शादी के बाद दीदी को ही तो दे दिया था। हमें भी दिया होता तो हम भी बड़ा घर लेते। क्यों सुनील?
अरे नहीं नहीं, पापा ने सबको एक बराबर ही दिया है।
छोटी बहू, क्या चाहिए तुम्हें? बोलो। <laughs> वो आपके सोने की चेन वाली घड़ी है ना, वो अगर आप मुझे
मझली बहू भी आ जाती है। और मुझे ना आपका मंगलसूत्र कितना लंबा, सुंदर और भारी भी है।
अरे हाँ हाँ तुम दोनों को ही दूँगी बहू, चिंता ना करो। चलो अब खाना लगाओ, खाना खाया जाए। सभी मिलकर खाना खाते हैं कि पड़ोसन आ जाती है।
अरे सुधा बहन, थोड़ी चीनी तो देना, घर में शक्कर नहीं है और मेहमान सर पर बैठे हैं।
अरे छोटी बहू, चाची को शक्कर तो दे दो। अरे मछली दीदी, आप दे दीजिए ना, मैं यहाँ कम आती हूँ तो मुझे पता ही नहीं है कि सासू माँ सारी चीज़ें कहाँ रखती है।
और तुम मैं कौन सा यहाँ रोज शक्कर फांकने के लिए आती हूँ, मुझे भी नहीं है पता।
तभी बड़ी बहू हाथ में चीनी की कटोरी लेकर आती है। चाची, शक्कर, आप लोगों का बड़ा सहारा है माँ जी और पिताजी को, वरना हम लोग तो यहाँ रहते ही नहीं। आप जैसे पड़ोसी हैं तो हम निश्चिंत है।
और जीती रहे बहू, अब तो ये घर पड़ोस कम परिवार ज़्यादा लगता है। <laughs>
सुधा अपनी बड़ी बहू को देखकर बहुत खुश रहा करती थी। वो उससे अक्सर घंटों बात भी किया करती, लेकिन दोनों दूसरी बहुओं का भी आ जाता है जब सभी को वापस जाना होता है।
आने पर संभल जाएँगी। समय वो समझती थी कि शायद छोटी है।
माँ जी, हम लोगों की फ़्लाइट पहले है, हमें इजाज़त दे। वो सास के गले लगकर चली जाती है। थोड़ी देर बाद छोटी बहू कहती है, माँ जी, मैं ना ये सोफे के कवर और चादरें ले जा रही हूँ, यहाँ तो ऐसी ही पड़ी रहेंगी। हाँ हाँ बहू ले जा, और कुछ चाहिए तो बोल। और तो चाहिए बहुत कुछ, पर चलिए कोई बात नहीं, अगली बार ले जाऊँगी मैं। ऐसे ही मंझली बहू भी घर का बहुत सारा सामान ले जाती है। सभी के जाने के बाद सुधा राकेश से कहती है, घर कितना सूना लग रहा है ना?
हाँ और खाली भी। तुम्हारी दोनों बहुएँ सब बटोर गई।
<laughs> अरे ठीक है ना, हम दोनों ही तो हैं, कितना सामान लगेगा, फिर उन लोगों की नई गृहस्थी, इतना मत सोचा करे। समय बीतता है। ऐसे ही हर साल त्योहारों में सुधा और राकेश के बच्चों की बहू आते और जाते वक्त ढेर सारा सामान पैक कर कर ले जाती, लेकिन कुछ ही सालों में सुधा का देहांत हो जाता है। पिताजी, आप यहाँ अकेले क्या करेंगे? हम लोगों के साथ चलिए।
अरे नहीं नहीं बहू, इस घर में सुधा की यादें हैं, मैं उसे नहीं छोड़ सकता हूँ। अब तुम लोगों की माँ नहीं रही। देख लो, वैसे तो मैंने उसके जीते जी सब कुछ दे दिया है, लेकिन कुछ उसका पर्सनल कीमती सामान था।
सामान में होती है एक घड़ी और एक मंगलसूत्र।
माँ जी ने कहा था कि वो ये घड़ी मुझे देंगी।
जो ये है, ले लो।
हाँ हाँ पिताजी माँ ने सबके सामने ये घड़ी सरिता को देने के लिए कहा था। उठा लो सरिता माँ की घड़ी। अब क्या था? छोटी बहू फट से घड़ी उठा लेती है। और पिताजी ये मंगलसूत्र तो माँ ने मुझे ही देने को कहा था। याद है ना? वो सभी की ओर इशारा करती है।
तू भी ले ले ये हार बेटा, कोई बात नहीं।
मंजली फटाक से हार उठा लेती है। ससुर बड़ी बहू की तरफ़ देखते हैं।
तुझे क्या दूँ बेटा?
पिताजी, माँ ने एक चीज़ मेरे लिए भी रखी है। सभी के कान खड़े हो जाते हैं कि आखिर सास ने क्या रखा होगा बड़ी के लिए। अरे, माँ जी तो दीदी से प्यार भी ज़्यादा ही करती थी। हमेशा उनसे बात किया करती। ज़रूर कोई बड़ी और अपनी प्रिय चीज़ दी होगी दीदी को। और देख लेते हैं ना, वरना तो हम भी बराबर का बंटवारा करेंगे।
हाँ हाँ कर लेना बंटवारा। लेकिन बड़ी बहू बताओ तो सुधा ने क्या रखा है तुम्हारे लिए?
अभी तो हम लोग यही हैं पापा जी, जब जाने लगेंगे तो बता दूँगी। बड़ी बहू के मुँह से ये बात सुनकर बाकी दो बहुएँ सोचने लगती हैं कि आखिर क्या है जो दीदी को सासू माँ देकर गई हैं। दीदी ऐसा तो नहीं ना कि पूरे घर का आधा हिस्सा माँ बड़ी भाभी को देकर गई हो? तभी वहाँ ससुर आ जाते हैं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। मकान तो तुम तीनों का बराबर से है। देखो बड़ी बहू से तुम्हारी सास ज़्यादा जुड़ी थी। न जाने क्यों घंटों बात किया करती थी। पता नहीं क्या देकर गई है उसे।
और ससुर जी, आपको क्या पता, चलाकी से पूरे घर के पेपर में साइन करवा लिए हो या फिर कोई छुपा गहना। आखिर मकान पूरा तो आपने सासू माँ के नाम ही कर रखा था ना। अब घर में ये सस्पेंस बन जाता है कि आखिर बड़ी बहू क्या लेकर जाएगी। फिर वो दिन भी आ जाता है जब बड़ी बहू के जाने का समय हो जाता है।
बेटा, परसों तुम चली जाओगी। बताया नहीं माँ ने तुम्हें क्या दिया? घड़ी और हार जो बेशकीमती था और तुम्हारी सास को सबसे ज़्यादा प्रिय था, उसका तो बंटवारा भी हो चुका है। अब तुम्हारी बारी।
हाँ पिताजी, आज मैं ये बात बताने ही वाली थी। माँ ने मुझे उससे भी बेशकीमती चीज़ दी है और वो है आप। आपसे अधिक प्रिय उन्हें कुछ नहीं था। माँ चाहती थी कि आप मेरे साथ रहें। चलिए पिताजी।
बेटा, मेरे पास तो कोई पेंशन भी नहीं है और ना ही कोई प्रॉपर्टी।
लेकिन आपके पास संस्कार है पिताजी, जो मेरे बच्चे आपसे लेंगे तो आपको ले जाने पर स्वार्थ ही है मेरा। चलिए ना पापा। सभी के सामने पिताजी बड़ी बहू और बेटे के साथ उनके घर चले जाते हैं।
मेरा सब कुछ तेरे सदके हाँ मेरा सब कुछ तेरे सदके सुन ले दिल पर जानी। अरे अपनी जान गवा दूँगा मैं तुझ पे ओ दीवाने।